High blood pressure silent killer. आमतौर पर इसके कोई लक्षण दिखाई नहीं देते। इससे पहले कि आपको पता चले कि आपको कुछ समस्या है, यह आपके हार्ट, किडनी और ब्रेन को नुकसान पहुँचा सकता है। हाई ब्लड प्रेशर अटैक तक का खतरा बढ़ जाता है। बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर का खतरा बन सकता है, खासकर हार्ट अटैक का। हाई blood pressure blood pressure किया जाए यह जानने के लिए हमने बात की न्यूट्रिशनिस्ट और वेलनेस एक्सपर्ट करिश्मा शाह से। करिश्मा कहती हैं, ब्लड प्रेशर कारक आहार और तनाव है और आनुवंशिकी भी हो सकता है। आपको अपने ब्लड प्रेशर लाने के लिए जीवन में बड़े बदलाव की जरूरत नहीं है। छोटे छोटे बदलाव आपके ब्लड प्रेशर अंतर ला सकते हैं। खुद पर थोड़ा नियंत्रण रखकर हृदय रोग के खतरे को रोका जा सकता है। एक स्वस्थ जीवन शैली के साथ रक्तचाप को नियंत्रित करना दवा की आवश्यकता को रोक सकता है या कम कर सकता है। एक्सपर्ट बता रही हैं वे उपाय जो ब्लड प्रेशर कंट्रोल कर सकते हैं। एक, शुगर कम करें। यह आपके रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद कर सकता है। उच्च चीनी का सेवन इंसुलिन के स्तर को बढ़ाता है, जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है। इससे रक्तचाप और हृदय गति में वृद्धि होती है। दो, वजन कम करें। वजन बढ़ने पर अक्सर ब्लड प्रेशर है। अधिक वजन होने से भी नींद के दौरान सांस लेने में बाधा आ सकती है, जो रक्तचाप को और बढ़ा देती है। तीन, नियमित रूप से व्यायाम करें। नियमित शारीरिक गतिविधि उच्च रक्तचाप को लगभग पाँच से आठ मिमी H G M M H G तक कम कर सकती है। रक्तचाप को फिर से बढ़ने से रोकना महत्वपूर्ण है। सामान्य रूप में हर दिन कम से कम 30 मिनट की मध्यम शारीरिक गतिविधि करनी बेहद जरूरी है। चार, हेल्दी डाइट लें। साबुत अनाज, फलों, सब्जियों और कम वसा वाले डेयरी उत्पादों को डाइट में शामिल करें और सैचुरेटेड फैट, कोलेस्ट्रॉल कम कर उच्च रक्तचाप को 11 मिमी एचजी तक कम किया जा सकता है। पाँच, तत्काल स्मोकिंग छोड़ दें। धूम्रपान रक्तचाप बढ़ाता है। धूम्रपान बंद करने से निम्न रक्तचाप में मदद मिलती है। यह हृदय रोग के जोखिम को भी कम कर सकता है और समग्र स्वास्थ्य में सुधार कर सकता है, जिससे संभवत जीवन लंबा हो सकता है। उच्च रक्तचाप आहार क्या है?
डैश नामक एक पद्धति उच्च रक्तचाप को रोकने के लिए आहार का दृष्टिकोण का उपयोग उच्च रक्तचाप को प्रबंधित करने के लिए उपयुक्त माना जाता है। कम सोडियम, उच्च पोटेशियम, फल, सब्जियों पर जोर देना और कम वसा वाले डेयरी उत्पाद। डैश की वजह से ब्लड प्रेशर मिमी एचजी की कमी देखी गई है। उच्च रक्तचाप को प्रबंधित करने के लिए जीवन शैली में क्या बदलाव आवश्यक है? कम सोडियम ले जो स्टेज एक उच्च रक्तचाप में बेहद मददगार है। लगभग तीन से छह मिमी एचजी द्वारा रक्तचाप को कम करता है। वजन कम करें और इसे बनाए रखें। लगभग 20 पौंड वजन में कमी से सिस्टोलिक रक्तचाप को लगभग 10 से 20 मिमी एचजी तक कम किया जा सकता है। यह आपके बॉडी मास इंडेक्स या कमर हिप अनुपात पर काम करके हासिल किया जा सकता है। अल्कोहल का सेवन कम करें, इससे ब्लड प्रेशर एचजी की कमी पाया गया है। योग, प्राणायाम और व्यायाम जैसे एक्सरसाइज को नियमित रूप से करें। इसमें रक्तचाप पाँच से आठ मिमी एचजी तक कम होता है। धूम्रपान छोड़ना दोनों सिस्टोलिक और डायस्टोलिक उच्च रक्तचाप की सीमा को कम करने पर बड़ा प्रभाव डालता है। उच्च रक्तचाप के लक्षणों से राहत के बारे में मिथक। विभिन्न ग्रंथों में उल्लिखित है कि लहसुन उच्च रक्तचाप के लक्षणों को कम करता है। इसके विपरीत, जब उच्च रक्तचाप के उपचार की इस पद्धति को लोगों पर लागू किया गया था तो उनके लिपिड स्तर और रक्त के थक्के पर कोई प्रभाव नहीं दिखा। L L arginine, red meat poultry, मछली और डेयरी उत्पादों में पाए जाने वाले नाइट्रिक ऑक्साइड का एक सबस्ट्रेट है, जिसे निम्न रक्तचाप के लिए भी जिम्मेदार माना जाता है, लेकिन इसका सबसे अधिक प्रभाव प्लेटलेट एकत्रीकरण और एंडोथेलियल डिसफंक्शन पर होता है, न रक्तचाप पर। इसका मतलब है कि यह उच्च रक्तचाप के दीर्घकालिक प्रबंधन में प्रभावी नहीं हो सकता है। विटामिन सी को भी उच्च रक्तचाप के लक्षणों को दूर करने में सहायक के तौर पर पेश किया जाता है और डायस्टोलिक रक्तचाप को प्रभावित किए बिना सिस्टोलिक रक्तचाप को 10 मिमी एचजी कम करने की बात कही जाती है। इसका मतलब है कि इसका दीर्घकालिक प्रभाव संदिग्ध है।